Hey guys, welcome back to my youtube channel bams gyan। आज हमको स्टडी करना है राजयक्ष्मा के भेद के बारे में, ठीक है, टाइप्स ऑफ Tuberculosis, ठीक है। इसके पहले हमने राजयक्ष्मा का व्याधि परिचय मतलब इंट्रोडक्शन देख लिया है, निरुक्ति देखी है और कौन-कौन से ग्रंथ में राजयक्ष्मा का वर्णन है वो देख लिया है, पर्याय साइनोनिम्स देख लिए हैं तथा निदान देखे हैं, किन किन कारणों से राजयक्ष्मा की उत्पत्ति होती है, समान संप्राप्ति देख ली है, विशिष्ट संप्राप्ति भी देख ली है जिसमें हमने वेग रोध जन यक्ष्मा की संप्राप्ति, क्षय जन राजयक्ष्मा की संप्राप्ति, साहस जन राजयक्ष्मा की संप्राप्ति और विषम आसन जन राजयक्ष्मा याक्षमा की संप्राप्ति देख ली है। तो अगर आपने पहले वीडियो नहीं देखी राजयक्ष्मा की तो आप हमारे चैनल पे जाके डिजीज़ ऑफ pranavaha srotas की प्लेलिस्ट ओपन करके राजयक्ष्मा की वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज हम भेद, टाइप्स ऑफ राजयक्ष्मा। तो निदान तथा लक्षणों के आधार पर राजयक्ष्मा के निम्न भेद किए गए हैं। तो सबसे पहले देखते हैं निदान के आधार पर कौन-कौन से भेद बताए गए हैं। तो निदान के आधार पर चार भेद बताए गए हैं राजयक्ष्मा के, जिसमें पहला है ऐथा बल आरम मतलब साहस जन, जैसा मैं अभी संप्राप्ति में देखा था साहस जन संप्राप्ति, धातु क्षय जन, वेग संधारण संधारण जन और विषम आसन जन राजयक्ष्मा। इसके बाद बताया गया है लक्षणों के आधार पर। तो लक्षणों के आधार पर तीन भेद होते हैं यक्ष्मा के, त्रिरूप या राजयक्ष्मा, षड रूप राजयक्ष्मा और एकादश रूप राजयक्ष्मा, ठीक है। थर्ड है हमारा एक विध राजयक्ष्मा। तो राजयक्ष्मा एक ही प्रकार का है जो त्रिदोष होता है एवं रोग समूह है, ठीक है। तो एक विध में ये बताया गया कि राजयक्ष्मा जो होता है वो एक ही प्रकार का होता है और त्रिदोषज होता है तथा रोग समूह होता है। तो अभी हम भेद के बारे में देखते हैं बाद में, पहले हम देखते हैं पूर्व रूप। तो राजयक्ष्मा के पूर्व रूप कौन कौन से हैं, ठीक है। तो आचार्य चरक तथा आचार्य सुश्रुत ने राजयक्ष्मा के निम्न पूर्व रूप वर्णित किए हैं, जिसमें पहला है शारीरिक पूर्व रूप देखेंगे, फिर उसके बाद हम मानसिक पूर्व रूप देखेंगे। शारीरिक पूर्व में पहला है प्रतिसाय मतलब राइनाइटिस, दौर्बल वीकनेस, कफ संस्रव, स्पुटम एक्सपेक्टेशन, तालुशोष ड्राइनेस ऑफ थ्रोट, कास कफ, वमन वॉमिटिंग, अंगमर्द बॉडी एक, श्वास डिस्पोनिया अस्थमा, निद्रा एक्सेसिव स्लीप, अग्निसाद पुअर एपेटाइट, रक्त अल्पता एनीमिया, बल तथा मांस क्षय मतलब loss of strength and body mass. तो ये सारे पूर्व रूप बताए गए हैं, शारीरिक पूर्व पूर्व रूप बताए गए हैं राजयक्ष्मा के, ठीक है। अब हम देखते हैं मानसिक पूर्व रूप कौन कौन से हैं राजयक्ष्मा के। तो पहला है दोष रहित वस्तुओं में दोष दिखना। तो ऐसी वस्तुएं जिस जो दोष से रहित हैं, जिसमें दोष युक्त तो नहीं है, उसमें भी व्यक्ति को दोष दिखता है। शरीर में विभत्सा विभत्सता का दर्शन होना, प्रत्येक वस्तु से घृणा होना, अति स्त्री प्रसंग की कामना मतलब, और मद तथा मांस सेवन की तीव्र इच्छा होना, अन्न तथा पेय पदार्थ की माछिक में माछिका घुन केस तृण दिखाई देना। तो जो अन्न है, आहार है, उसमें पेय पदार्थों में तथा पेय पदार्थों में माछिका मक्खी, घुन, केस, बाल और तृण दिखाई देता है ऐसे व्यक्ति को जिसको राजयक्ष्मा होने वाला होता है। नदी को जल रहित तथा वृक्षों को शुष्क देखना तथा उन्हें वायु वायु धूम तथा दाव अग्नि से व्याप्त देखना। स्वप्न में काक काक मतलब मुर्गा, सूख, धान, सेह, मयूर, बंदर तथा गिरगिट की सवारी करना, तारा समूह, सूर्य एवं चंद्र की गिरते हुए देखना, नख केस का बढ़ना। तो ये सारे हमारे मानसिक पूर्व रूप बताए गए हैं राजयक्ष्मा के, ठीक है। तो ऐसे अगर किसी व्यक्ति में ऐसे पूर्व रूप दिखाई दे रहे हैं तो उसको समझ जाइए कि वो राजयक्ष्मा मतलब उसको Tuberculosis होने वाला है, ठीक है, या राजयक्ष्मा रोग होने वाला है। लक्षण, अब हम देखते हैं व्याधियों के जो हमने भेद पढ़े थे उसके एक एक करके लक्षण देखते हैं। तो भेद अनुसार राजयक्ष्मा के लक्षण निम्न बताए गए हैं। तो जैसे हमने देखा था कि भेद अनुसार त्रिरूप, षड रूप और एकादश रूप। तो सबसे पहले हम देखते हैं त्रिरूप राजयक्ष्मा के लक्षण। त्रिरूप राजयक्ष्मा के लक्षण, त्रिरूप राजयक्ष्मा के लक्षण ही समान लक्षण है। तो जो राजयक्ष्मा के समान लक्षण है वो त्रिरूप राजयक्ष्मा को ही हम मानते हैं। तो ये राजयक्ष्मा के समान लक्षण होता है। त्रिरूप त्रिरूप लक्षण जो होते हैं राजयक्ष्मा के वो समान लक्षण माने जाते हैं। तो अंश तथा पार्श्व में वेदना मतलब शोल्डर, अंश मतलब शोल्डर और पार्श्व मतलब चेस्ट, तो इन चेस्ट और शोल्डर में पेन होता है। हस्तपाद में संताप, ठीक है, तो हाथों में और पैरों में जलन, बर्निंग सेंसेशन फील होना, सर्वांग में ज्वर होना मतलब शरीर में या संपूर्ण शरीर के अंगों में ज्वर होना या फीवर होना, ठीक है। आचार्य भोज ने त्रिरूप राजयक्ष्मा के निम्न लक्षण बताए गए हैं। तो आचार्य भोज के अकॉर्डिंग कौन कौन से लक्षण बताए गए हैं त्रिरूप राजयक्ष्मा वो देखते हैं। कास बताया गया उन्होंने, ज्वर बताया फीवर, रक्तपित्त मतलब हेमोटेसिस, तो ये आचार्य भोज के अनुसार हो गया। अब हम देखते हैं षड रूप राजक्षमा के लक्षण। तो आचार्य चरक ने राजक्षमा के निम्न निम्न षड रूप बताए हैं। पहला है कास कफ, दूसरा है ज्वर, तीसरा है पार्श्वशूल, चौथा है स्वर भेद, अतिसार डायरिया, अरुचि एनोरेक्सिया। ठीक है, तो ये ये षड रूप बताए गए हैं राजक्षमा के, जिसमें खांसी मतलब cough, fever, chest pain, hoarseness of voice, diarrhoea और एनोरेक्सिया आता है। आचार्य सुश्रुत ने राजक्षमा के निम्न षड रूप बताए हैं, कौन कौन से छः रूप हैं। उन्होंने ये बताया कि भक्त दे, भक्त द्वेष मतलब एनोरेक्सिया, अरुचि, ज्वर, फीवर, कास, श्वास, शोणित दर्शन और स्वरभेद। ठीक है, तो इन्होंने आचार्य सुश्रुत ने शोणित दर्शन एक अलग से टॉपिक बताया, नहीं बाकी जो पांच बताए गए हैं वो सारे सेम हैं आचार्य चरक के समान। तो यहाँ ये बस आपको ध्यान में रखना है शोणित दर्शन। ठीक है, श्वास भी ध्यान में रखना क्योंकि श्वास भी अलग है, क्योंकि उन्होंने बताया है पार्श्वशूल। षड रूप हो गया। अब हम देखते हैं एकादश रूप राजक्षमा के एकादश रूप मतलब ग्यारह रूप कौन कौन से हैं। तो आचार्य चरक आचार्य सुश्रुत ने राज राजक्षमा के निम्न एकादश लक्षण मतलब ग्यारह लक्षण बताए हैं, जिसमें पहला है आचार्य चरक के अकॉर्डिंग देखते हैं। आ, पहला कास, आसंताप, अ पेन ऑफ शोल्डर, स्वर भेद, ज्वर, पार्श्वशूल, शिराशूल, रक्तवमन। ठीक है, तो जो वोमिटिंग होती है वो रक्त के साथ होती है, श्लेष्म छर्दी, म्यूकॉइड स्पुटम वोमिटिंग मतलब कफ के साथ वोमिटिंग होना, श्वास, अस्थमा या डिस्पोनिया, अतिसार और अरुचि। तो ये ग्यारह ग्यारह लक्षण बताए गए हैं आचार्य चरक के द्वारा। अब आप देखते हैं आचार्य सुश्रुत के द्वारा कौन कौन से लक्षण हैं। कास, अंश तथा पार्श्वशूल, स्वर भेद, ज्वर, अंश एवं पार्श्व संकोच, सीरा संपूर्णता मतलब सिर में भारीपन, रक्त स्ठीवन, ठीक है, तो थूक के साथ खून आना, <clears throat> जबकि आचार्य चरक ने रक्त वमन बताया है। कंठोध्वंस मतलब एपनोमिया, दाह, बर्निंग सेंसेशन जलन का महसूस होना, अतिसार, डायरिया और अरुचि। ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना है कंठोध्वंस जो एक अलग बताया गया है। ठीक है, बाकी सब सेम है। अब हम देखते हैं आचार्य वाग्भट के अकॉर्डिंग क्या क्या लक्षण है, एकादश लक्षण राजक्षमा के। तो पहला है कास मतलब कफ, अस अंश संताप मतलब शोल्डर में पेन होना, स्वर भेद, ज्वर, पार्श्वशूल, शिरोवेदना, छर्दी, नोजिया, पीनस, राइनाइटिस, श्वास, मलभेद और अरुचि। ठीक है, तो इन्होंने राइनाइटिस एक अलग बताया गया, बाकी इन्होंने आचार्य चरक जो बताया, आचार्य चरक ने जो बताया वही वाग्भट ने बताया। ठीक है, अब हम देखते हैं <clears throat> साहसजन्य याक्षमा के लक्षण। तो निदानों के बेस पे कौन कौन भेद बताएंगे उसके लक्षण देखते हैं। तो निदान के बेस पे पहला है साहसजन निदान के लक्षण। आचार्य चरक ने साहस जन राजयक्ष्मा के निम्न एकादश लक्षण बताए गए हैं, ठीक है। तो आचार्य चरक ने साहस जन राजयक्ष्मा के ग्यारह लक्षण बताए हैं, जिसमें पहला है सिराशूल, कंठोध्वस, एपनुया एपनोइया, कास, स्वरभेद, अरुचि, पार्श्वशूल, अतिसार, जृंभा मतलब यॉनिंग जमाई, ज्वर, फीवर, उराशूल मतलब चेस्ट पेन और रक्त स्ठीवन, ठीक है। तो ये सारे साहजन याचमा के लक्षण बताए गए हैं। वेग संधारण जन राज या राजयक्ष्मा के लक्षण देखते हैं। तो पहला है प्रतिशय, राइनाइटिस, खास, स्वरभेद, आरोचक मतलब आरुचि, पार्श्वशूल, सिराशूल, हेडेक, ज्वर, फीवर, अंश अंश मर्द, अंशाओ मर्द है शायद, शोल्डर पेन वही, अंग मर्द पूरे बॉडी में पेन होना, वमन, वॉमिटिंग और अतिसार। तो ये हो गया हमारा वेग संधारण जन। वेग को धारण करने से कौन कौन से लक्षण उत्पन्न होते हैं। धातु क्षय छन धातु क्षय जन्य राजयक्ष्मा के लक्षण। तो धातु के क्षय होने से कौन कौन से लक्षण उत्पन्न होते हैं वो देखते हैं। प्रतिसाय, ज्वर, कास, अंगमर्द, शिरोरुजा, श्वास, अतिसार, पार्श्वशूल, स्वर क्षय मतलब लॉस ऑफ वॉइस, अरुचि और अंशताप। तो ये हो गया धातु क्षय जन्य याक्षमा के लक्षण। अब हम देखते हैं विषम आसन जन्य याक्षमा के लक्षण। तो ऐसे कौन कौन से लक्षण हैं जो विषम आहार विहार को करने से होते हैं या विषम अन्नपान या अहितकर आहार विहार का सेवन करने से होते हैं, अहितकर आहार या अन्नपानों का सेवन करने से होते हैं। पहला है प्रतिसाय, प्रसेक, एक्सेसिव सलाइवेशन मतलब लाला स्राव, कास, वमन, अरोचक, ज्वर, अंश अभिताप, पेन इन शोल्डर रीजन, रक्त स्ठीवन, पार्श्वशूल, शिराशूल, स्वर भेद। तो जितने भी लक्षण बताए गए हैं, चाहे वो विषमासन जन्य या क्षमा के लक्षण हो, धातु क्षय जन्य के लक्षण हो, या वेग संधारण जन या सहजन या कह सकते या इसमें जो बताया गया एकादश रूप राजयक्ष्मा के लक्षण, वो सारे एक दो डिफरेंस होगा, नहीं तो बाकी सब सेम है। जैसे कास हो गया, संताप हो गया, अंश संताप हो गया, स्वर भेद हो गया, ज्वर हो गया, पार्श्वशूल हो गया, शिराशूल, रक्तवमन या रक्त स्ठीवन, अतिसार, श्वास, अरुचि, पीनस, ये सारे सेम है। तो आपको कोई एक व्याधि के या कोई एक याक्षमा के लक्षण याद कर लेना है। एकादश आप सबसे बेस्ट ये याद कर लीजिए, एकादश रूप राजयक्ष्मा के लक्षण, ठीक है। तो आप इसको अगर याद कर लीजिएगा तो आपको एकादश रूप राजयक्ष्मा के लक्षण लिख सकते हैं। आप आ, ये साहस जन राजयक्ष्मा के लक्षण लिख सकते हैं। एक दो छूट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक संधारण जन राजयक्ष्मा के लक्षण, धातु धातु क्षय जन यक्ष्मा के लक्षण और विषम आसन जन यक्ष्मा के लक्षण लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूरा आराम से लिख सकते हैं, ग्यारह नहीं लिख पाएंगे तो नौ दस हो जाएगा, ठीक है। तो आप एकादश लक्षण याद कर लीजिएगा राजयक्ष्मा के। अब हम देखते हैं सापेक्ष निदान। राजयक्ष्मा रोग का सापेक्ष निदान निम्न व्याधियों से कर सकते हैं। साहस जन राजयक्ष्मा, तो अपने जीवन की रक्षा करता हुआ पुरुष साहस संबंधी सभी कार्यों को ना करे, क्योंकि जीता हुआ मनुष्य तो अपने कर्म के अनुसार फल भोगता है, ठीक है। तो ये जो बताया गया है कि सापेक्ष निदान में, तो हमें ऐसे कौन-कौन सा निदान है जिसको हम अगर बचा लें तो राजयक्ष्मा की उत्पत्ति या राजयक्ष्मा रोग जो होता है उसकी प्रोबेबिलिटी उत्पन्न होने की कम हो जाती है, ठीक है। तो पहले साहस जन्य देखा था कि अगर हम अत्यधिक मात्रा में अपने साहस से ज़्यादा काम कर रहे हैं तो धातुओं का क्षय होता है। तो अगर हम अपने बल के अनुसार अपना काम कर रहे हैं तो जो राजयक्ष्मा होता है उसका, उसकी उत्पत्ति या उसके उत्पत्ति या उस रोग होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है। संधारण जन में देखते हैं, संधारण जन राजयक्ष्मा, तो इसमें क्या है, अन्य सभी संसारिक कार्यों को छोड़कर शरीर का पालन करना चाहिए, क्योंकि शरीर का अभाव हो जाने पर पुरुष के लिए सभी वस्तुओं का अभाव हो जाता है, ठीक है। तो हमें जो चाहिए कि हमें जो संसार के कार्य हैं उनको सबको छोड़कर अपने सबसे पहले अपने शरीर का पालन करना चाहिए, अपने बॉडी पे ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर शरीर नष्ट हो गया तो जो, जो भी हम सांसारिक कार्य कर रहे हैं वो कोई मतलब का नहीं रहेगा, उसका उन सभी वस्तुओं का अभाव हो जाएगा, उनका कोई भाव नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमको अपने शरीर पे ध्यान रखना है, अपने शरीर को हेल्दी बनाना है, स्वस्थ बनाना है, ठीक है। छह जन राजयक्ष्मा, शुक्र आहार का उत्तम सार है। जैसा कि हमने फर्स्ट ईयर में ही देखा था कि शुक्र जो होता है वो आहार का उत्तम सार होता है। अपने उस शुक्र की रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि वह शुक्र, क्योंकि शुक्र का क्षय बहुत से रोगों को या मृत्यु को देता है, ठीक है। तो जैसा कि हमने फर्स्ट ईयर में ही देखा था कि शुक्र जो होता है वो, जो धातुएं होती हैं, सात धातुएं, मतलब छः धातुओं या सात होते हैं, वो अंतिम सार होता है, मतलब आहार का वो अंतिम सार होता है। इसलिए हमें शुक्र की रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि अगर शुक्र का क्षय हो गया तो शुक्र का क्षय होने से बहुत से रोग उत्पन्न हो जाते हैं और यहाँ तक मृत्यु, मृत्यु भी हो जाती है व्यक्ति की शुक्र के क्षय होने से, ठीक। विषम आसन, विषम भोजन से उत्पन्न होने वाले कष्टकारी बहुत से रोगों को देखते हुए बुद्धिमान पुरुष को चाहिए कि जितेंद्रिय रहकर हितकर द्रव्यों का भोजन करे, मित मतलब नपा तुला भोजन करे और समय पर भोजन करे, ठीक है। तो जो विषम भोजन किया जाता है वो हमारे शरीर को बहुत कष्ट देता है, मतलब बहुत कष्टकारी होता है। इसलिए एक बुद्धिमान पुरुष को चाहिए कि वो जीते इंद्रिय हो गया, अपने मन से जीत के, अपने इंद्रियों से जीत कर, अपनी लालसा को कम करके, ठीक है, वो हितकर द्रव्यों का भोजन करे और नपा तुला भोजन करे और समय समय पर भोजन करे। ऐसा नहीं है कि समय जिस समय भोजन करना है उस समय नहीं कर रहे हैं, किसी और समय कर रहे हैं, या बा, बाहर का खा रहे हैं, कुछ भी खा ले रहे हैं, मतलब जो भी आ रहा है, जो भी मन कर रहा है वो खा ले रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना है व्यक्ति को। अगर आप बुद्धिमान पुरुष हैं तो आप अपने मन पे कंट्रोल करिए, जीते इंद्रिय होकर आप हितकर आहार विहार का सेवन करिए और नपा तुला भोजन खाइए। तो इससे जो सबसे कह सकते हैं कि जो सबसे ज़्यादा रोग उत्पन्न होते हैं वो इन्हीं कार इन्हीं कारणों से, मतलब विषम भोजन से उत्पन्न होते हैं। मतलब हम कुछ भी खा ले रहे हैं, आज की लाइफ स्टाइल में हम कुछ भी खा ले रहे हैं, ठीक, तो ऐसा हमें नहीं करना है, ठीक है। आप देखते हैं हम रोग, विशिष्ट लक्षण और धातु क्षय और अन्य क्षय, अन्य क्षय लक्षण। तो राजक्षमा, तो राजक्षमा में विशेष जो लक्षण होता है वो ज्वर होता है, धातु क्षय, धातु क्षय होता है इसमें, कास, श्वास, रक्त स्ठीवन, अंशशूल आदि लक्षण, ये अन्य लक्षण बताए गए हैं। शोष में धातु क्षय, बल क्षय, ये धातु क्षय जन लक्षण बताए गए हैं। क्षतज कास में उराशूल युक्त भीषण कास, ये रक्त स्ठीवन आदि लक्षण बताए गए हैं इसके। क्षयज कास में पू युक्त सार सर सारक्त दारुण कास तथा प्राणनाश या क्षमा के अन्य लक्षण बताए गए हैं। रक्त पित्त में रक्त स्ठीवन ये विशिष्ट लक्षण है। उरा छत में सा रक्त और पू युक्त कफ स्ठीवन ये विशिष्ट लक्षण है। क्षीण में सारक्त मूत्रता, तो ठीक है, तो मूत्र में रक्त का आना, तो ये सारे क्षीण रोग के विशेष लक्षण बताए गए हैं। उरा छत के, रक्त पित्त के, क्षयज कास के, क्षतज कास के, शोष के, राजक्षमा के, ठीक है। तब हम देखते हैं साध्यता असाध्यता। आचार्य चरक मत अनुसार बल तथा मांस क्षीण हो जाने पर राजयक्ष्मा रोगी असाध्य हो जाता है। तो आचार्य चरक कहते हैं कि अगर किसी व्यक्ति में बल और मांस का क्षय हो गया, मतलब बल और मांस क्षीण हो जा हो गया है, तो याक्षमा रोगी जो होता है, अगर उसको याक्षमा है तो वो रोग जो होता है, याक्षमा रोग जो होता है वो असाध्य हो जाता है। आचार्य सुश्रुत ने चिकित्सा मतलब साध्य तथा वर्ज्य असाध्य याक्षमा रोगी के निम्न लक्षण बताए गए हैं। तो ऐसे कौन कौन से लक्षण हैं जो देख के हम समझ सकते हैं कि ये साध्य है, ये मतलब राजयक्ष्मा साध्य है या असाध्य है। तो साध्य याक्षमा के लक्षण या साध्य याक्षमा रोगी के लक्षण कौन कौन से हैं? ज्वर अनुबंधित रहित, ठीक है, तो ज्वर जिसको ना हो, शारीरिक तथा मानसिक बलयुक्त, और उसकी जो शरीर और मन मन है वो गुड हेल्थ या गुड कंडीशन में है। क्रिया सह मतलब जो चिकित्सा होने जा रही है या थेरेपेटिक प्रोसीजर है उसको वो टॉलरेट कर सके, मतलब बर्दाश्त कर सके। आत्मवान मतलब सेल्फ डिसिप्लिन हो। दीप्त अग्नि गुड डाइजेशन, उसका अच्छा डाइजेशन हो, मतलब उसकी अग्नि मंद ना हुई हो। मांस क्षय रहित, ठीक है, तो उसमें इमेसिएशन उत्पन्न न हुए, मतलब दुर्बलता या कार्श्यता उत्पन्न ना हुए हो, ठीक है, मांस का क्षय ना हुआ हो। अब देखते हैं हम आसाद याक्षमा रोगी के लक्षण। तो ऐसे कौन कौन से लक्षण हैं जिस जिसको हम देख के कह सकते हैं कि ये याक्षमा जो होता है वो असाध्य हो चुका है। तो श्वेत नेत्रता मतलब सीवियर एनेमिक पेशेंट, ठीक है। दूसरा है पर्याप्त भोजन करने पर भी जिसका शरीर क्षीण होता हो। तीसरा है अंडकोश तथा उदर पर शोथ, अन्न द्वेष, आरुचि, आहार में अरुचि, ऊर्ध्व श्वास पीड़ित, सीवियर डिस्पोनिया और मूत्रकृच्छ ओलिगोयूरिया, ठीक है। तो ऐसे लक्षण हम देख के हम समझ सकते हैं कि ये जो रोगी है वो जो मतलब इस रोगी को की चिकित्सा नहीं हो सकती या असाध्य रोग हो चुका है, मतलब असाध्य याक्षमा हो चुका है ऐसे रोगी को। तो ये सारे लक्षण आपको ध्यान में रखने हैं। अब हम देखते हैं चिकित्सा सिद्धांत। आचार्य चरक प्रतिपादित राजक्षमा की चिकित्सा के प्रमुख सिद्धांत निम्न प्रकार हैं। पहला है समस्त राजक्षमा की चिकित्सा का प्रथम सिद्धांत निदान परिवर्जन है। तो हम जिस निदान आह जिस निदान से सेवन हुआ है, अरे सॉरी, जिस निदान से राजक्षमा की उत्पत्ति होती है उन उसका परिवर्जन करना है, मतलब उसका त्याग करना है। तो हमें ऐसा आहार विहार नहीं करना है जिससे राजक्षमा की उत्पत्ति होती है। सेकंड है समस्त राजक्षमा त्रिदोषज होते हैं, अतः दोषों के बलाबल बल अबल का विचार कर अवस्था अनुसार चिकित्सा करनी चाहिए। तो जो राजक्षमा होता है वो त्रिदोषज होता है, जैसा कि हम जानते हैं कि इसमें तीनों दोष इंक्लूड होते हैं, तो इसलिए हमें दोषों के बल और अबल का विचार करके उस पर ध्यान रखकर अवस्था अनुसार चिकित्सा करनी चाहिए। तीसरा है राजक्षमा में क्षय की स्थिति होती है, अतः बल एवं मांस की साधारण स्थिति बनाए रखने के लिए बृहण चिकित्सा एवं मांस रस मतलब बकरे का मांस का प्रयोग करना निर्दिष्ट है, ठीक है। तो जो जानते हैं कि जो राजक्षमा होता है उसमें मेनली जो क्षय होता है वो बल और मांस का क्षय होता है। तो हमें बल और मांस की स्थिति बनाए रखने के लिए हमें बृहण चिकित्सा करनी चाहिए तथा मांस रस मतलब जिसमें मेनली बताया गया है कि बकरे का मांस का प्रयोग करना चाहिए। चौथा है विभिन्न प्रकार के श्वेत तथा जैसे परिसेक, उपनाह, स्वेद, नाड़ी स्वेद, आलेप आदि का प्रयोग शूल की शांति हेतु करना चाहिए। ठीक है, तो हमें विभिन्न प्रकार का स्वेदन स्वेदन प्रक्रिया करनी चाहिए, जैसे परिसेक, उपनाह, स्वेद आदि, नाड़ी स्वेद, आलेप आदि, जिससे जो राजयक्ष्मा के रोगी में शूल होता है, जो दर्द होता है या पेन जो रहता है, उसको उस शूल से मतलब दर्द से शांति मिलती है, उसका उसका दर्द जो होता है वहाँ पे ठीक हो जाता है। ठीक है, तो हमें स्वेदन प्रक्रिया करनी चाहिए, स्वेदन कर्म करना चाहिए। पांचवा है दाह की स्थिति में शीतल तैल से अभ्यंग एवं परिसेक करना चाहिए, प्रशस्त है। तो अगर राजयक्ष्मा के रोगी में जलन है या दाह उत्पन्न है तो शीतल तेल, तो ठंडे तेल से हमें अभ्यंग करना है और परिसेक करना है। छठवां है राजयक्ष्मा में संशोधन चिकित्सा। राजयक्ष्मा के रोगियों में दोष की अधिकता होने पर स्नेहन स्वेदन पश्चात स्नेहयुक्त मृदु वमन देना चाहिए। वमन के पश्चात बल प्राप्ति हो जाने पर स्नेहन स्वेदन पश्चात स्नेहयुक्त विरेचन देना चाहिए। ठीक है, ठीक है, तो राजयक्ष्मा के रोगी में दोष की अधिकता होने पर या जब दोष जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो हमें स्नेहन स्वेदन कर्म करने के बाद स्नेह युक्त मृदु मृदु वमन कराना चाहिए। और वमन कराने के बाद जब बल की प्राप्ति हो जाए रोगी को तो फिर स्नेहन स्वेदन कराने के बाद हमें स्नेह युक्त विरेचन कराना चाहिए। मतलब स्नेहन स्वेदन एक बार करा दे रहे हैं, उसके बाद हम स्नेह युक्त मृदु वमन करा रहे हैं। उसके बाद वमन के बाद जब रोगी जो होता है एक दो दिन छोड़ देते हैं उसको, और फिर जब वो बल की प्राप्ति कर लेता है, ठीक है, तो स्नेहन स्वेदन कराने के बाद, ठीक है, उसको हम स्नेहयुक्त विरेचन कराते हैं। ठीक है, वमन एवं विरेचन से रोगी का कर्षण नहीं होना चाहिए, क्योंकि अतिमल निसरण से रोगी की मृत्यु हो सकती है। राजयक्ष्मा के रोगी में सर्वधातु क्षय हो जाने के कारण उसका पुरुष पुरुष ही उसका बल होता है। ठीक है, तो हमें ध्यान में रखना है कि वमन और विरेचन करने से, ये दोनों कर्म कराने से रोगी जो होता है वो उसका उसमें कृशता उत्पन्न ना हो, ठीक है, वो पतला ना हो, मतलब उसका जो शरीर है वो जो मतलब क्या कह सकते हैं उसको, उसमें कृशता उत्पन्न ना हो, वो जो नॉर्मल शरीर रहता है, एक हेल्दी स्वस्थ शरीर रहता है, वैसे ही बना रहे। क्योंकि जब हम अतिमल जब निसरण हो जाता है, मतलब बाहर निकल जाता है, तो बहुत ज़्यादा मल बाहर निकलने के कारण भी रोगी की मृत्यु हो जाती है। इसलिए जब राजयक्ष्मा के रोगी में जो होता है वो क्योंकि उसका सभी धातुओं का नाश हो चुका है, इसलिए जो उसका जो मेन बल रहता है उसका पुरीसी होता है। इसलिए हमें ध्यान में रखना है कि वमन और विरेचन के टाइम हमें अत्यधिक मात्रा में ये दोनों कर्म नहीं कराना चाहिए। ठीक है, जिसके कारण रोगी में कृशता उत्पन्न हो। ठीक है, तो हमें ये ध्यान में रखना है कि ज़्यादा नहीं कराना चाहिए, मृदु मृदु वमन कराना है, मृदु विरेचन ही कराना है। ठीक है, राजक्षमा में नस्य कर्म, बल बलामूल एवं मुलेठी से सिद्ध घृत में सैंधव मिलाकर नस देने से स्वर भेद ठीक हो जाता है। तो जो स्वर भेद होता है राजक्षमा में, मतलब होर्सनेस ऑफ वॉइस, तो अगर हम बलामूल और मुलेठी को सिद्ध घृत में, मतलब घृत सिद्ध घृत से सिद्ध कर सैंधव लवण मिला कर देते हैं, नस में दे नस कर्म करते हैं, तो उसका जो स्वर भेद होता है, मतलब होर्सनेस ऑफ वॉइस होता है, वो ठीक हो जाता है। राजक्षमा के रोगी में भोजन के बाद घृतपान कराने का विधान है। ठीक है, तो राजक्षमा का जो रोगी होता है उसमें भोजन कराने के बाद, भोजन अगर वो कर लिया है तो उसमें घृतपान, भोजन के बाद घृतपान कराने का विधान बताया गया है, जिससे उसके मांस और बल की वृद्धि होती है। नौवां बताया गया है राजक्षमा में स्रोतोरोध मुख्यतः होता है। ठीक है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि राजक्षमा में स्रोतो स्रोतस का अवरोध होता है, स्रोतस का संग होता है, अतः दीपन पाचन चिकित्सा देने का विधान है। ठीक है, राजक्षमा में आचार्य चरक ने संयत मात्रा में मद्य का प्रयोग बताया है। तो राजक्षमा में स्रोतस अवरोध के कारण दीपन पाचन चिकित्सा भी करनी चाहिए, यह विधान बताया गया है। ठीक है, जिससे उसका स्रोत, जो स्रोतस में अवरोध है या स्रोतस में संग है, वो वो हट जाता है या उस, उसमें कमी आ जाती है। और आचार्य चरक ने कम मात्रा में मद का भी प्रयोग बताया है। दसवां है बकरी का मूत्र, पुरीस, दुग्ध, घृत एवं रक्त द्वारा स्नान, उपटन एवं भक्षण तथा बकरियों के बीच में निवास करना राजक्षमा के रोगी में जीवनप्रद होता है। ठीक है, तो अगर राजक्षमा का रोगी है तो उसे हम बकरी का मूत्र, पुरीस, उसको स्नान कराने के लिए हम बकरी का मूत्र यूज़ कर सकते हैं, पुरीस यूज़ कर सकते, पुरीस, दुग्ध, घृत और रक्त यूज़ कर सकते हैं। उपटन एवं भक्षण भी करा सकते हैं। और ऐसे रोगियों को बकरी बकरियों के बीच में निवास करना उत्तम माना गया है, जिससे राजक्षमा के रोगी में जीवनप्रद होता है, मतलब वो फलदायी होता है। ठीक है, ग्यारहवां है लहसुन का यथा, मतलब लहसुन का यथा विधि सेवन, नागबला चूर्ण का दूध से सेवन, वर्धमान पिप्पली रसायन का साविधि प्रयोग राजक्षमा में लाभप्रद होता है। हमको राजक्षमा के रोगी में लहसुन का सेवन कराना चाहिए, नागबला चूर्ण का दूध के साथ सेवन करना चाहिए और वर्धमान पिप्पली रसायन का भी साविधि प्रयोग करना चाहिए, जिससे राजक्षमा के रोगी में लाभ दिखाई देता है। बारहवां बताया गया कि आचार्यों ने राजक्षमा को औपसर्गिक रोग बताया है, अतः रोगी के वस्त्र, आभूषण, पात्र एवं आसन आदि का प्रयोग नहीं करना चाहिए तथा रोगी के मल, मूत्र, थूक आदि को भी यथासंभव नष्ट कर देना चाहिए ताकि इस रोग का संक्रमण ना हो सके। ठीक है, तो आचार्यों ने बताया है कि राजक्षमा को औपसर्गिक रोग बताया है, क्यों? ठीक है, इसलिए हमें जो रोगी का वस्त्र होता है, कपड़े होते हैं, आभूषण होते हैं, पात्र होते हैं जिसमें वो खाना खा रहा है और जहाँ पे वो लेटता बैठता है उसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। और रोगी के जब जो मल होता है, मूत्र होता है, थूक होता है, उसका जल्द ही जल्द जल से नष्ट, उसको जल्द ही नष्ट कर देना चाहिए ताकि उस मतलब राजयक्ष्मा रोग का संक्रमण किसी और व्यक्ति को ना हो या राजयक्ष्मा रोग का रोग का संक्रमण ना फैले। थर्टीन पॉइंट है, राजयक्ष्मा के रोगी में ज्वर समनार्थ स्वेदन जन जनन औषधि तथा अतिसार बंद करने के लिए अफीम का योग पक्व बिल का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो राजयक्ष्मा के रोगी में ज्वर समनार्थ स्वेद जनन औषधि तथा अतिसार बंद करने के लिए, ठीक है, तो ज्वर का समन करने के लिए, अतिसार बंद करने के लिए हमें अफीम का योग या पक्व बिल का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया राजयक्ष्मा टॉपिक, ठीक है। तो अगर आपको इसमें कोई भी डाउट हो तो आप हमें अपना क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबा टॉपिक था तो आप इसको ध्यान से पढ़िएगा, अगर हो सके तो नोट्स बना लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। आप आप पूरा एक बार में पढ़ने की कोशिश मत करिएगा, पहले इसके आप पढ़ सकते हैं इसका व्याधि परिचय, ठीक है, तो व्याधि परिचय पढ़िएगा, उसके बाद निरुक्ति देखिएगा, पर्याय देखिएगा, संप्राप्ति एक एक करके पढ़िएगा, तब आप तब आपको जाके समझ में भी आएगा और इतना हेडेक भी नहीं होगा कि बहुत ज़्यादा ये बहुत लंबा टॉपिक है, ठीक है। तो आप एक एक कर करके पढ़िएगा, पहले व्याधि परिचय पढ़ लीजिएगा, निरुक्ति पढ़ लीजिएगा, पर्याय पढ़िएगा, संप्राप्ति और जो सहज जन, विषम आसन से जन, वेग संधारण जन, एक एक करके पढ़िएगा ये संप्राप्ति। उसके बाद उस पर भेद पे आ जाइएगा, एक एक करके भेद और उनके लक्षणों के पढ़िएगा ताकि आपको धीरे धीरे समझ में आ जाए, ठीक है। एक बार एक एक बार में आप पूरा नहीं पढ़ सकेंगे, ठीक है, तो नोट्स बना लीजिएगा तो आपको फ़ायदा रहेगा और ये एग्ज़ाम में आप पूछा जाता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।